मैं शशिकांत चौहान आप सभी का स्वागत करता हूं और सबसे पहले पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस की सभी को शुभकामनाएं। और आज का टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि हम बात करने जा रहे हैं पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस की। आज के टॉपिक को हम दो पार्ट में डिवाइड करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे इसकी ऐतिहासिक पृष्ठभूमि और सबसे पहले जानेंगे कि 26 जनवरी को ही गणतंत्र दिवस क्यों मनाया जाता है। साथ ही साथ यह भी जानेंगे कि 26 जनवरी 2024 को पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस पर मुख्य अतिथि के तौर पर कौन आए थे। तो बने रहिएगा इस वीडियो के अंत तक। Let's start. 26 जनवरी 2024 को भारत में पचहत्तरवां गणतंत्र दिवस मनाया जा रहा है। आज़ादी हम लोगों को 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को ही मिल गई थी, परंतु किसी भी देश को सुचारू रूप से चलाने के लिए एक सुदृढ़ संविधान की जरूरत होती है। भारत एक स्वतंत्र, संप्रभु और लोकतांत्रिक देश है जिसने 26 जनवरी 1950 को अपना संविधान लागू किया था। क्या आप लोगों को पता है कि गणतंत्र दिवस 26 जनवरी को ही क्यों मनाया जाता है, या भारत के संपूर्ण संविधान को 26 जनवरी 1950 को ही क्यों लागू किया गया, जबकि भारतीय संविधान 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ही बनकर तैयार हो गया था? इसके लिए इतिहास में संविधान लागू होने से लगभग 20 साल पहले चलना पड़ेगा। बात है 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस की, जब तत्कालीन पंजाब प्रांत की राजधानी लाहौर में कांग्रेस का अधिवेशन आयोजित किया गया, जिसे हम लाहौर अधिवेशन भी कहते हैं। इस अधिवेशन की अध्यक्षता पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा किया गया और अधिवेशन के तीन अहम फैसले लिए गए। पहला, पूर्ण स्वराज या पूर्ण स्वतंत्रता का संकल्प लिया गया। दूसरा, 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस की आधी रात को भारी भीड़ के सामने रावी नदी के तट पर पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा भारतीय तिरंगा झंडा फहराया गया। तीसरा, 26 जनवरी उन्नीस सौ उनतीस को स्वतंत्रता दिवस मनाने का फैसला किया गया, जिसे पूर्ण स्वराज दिवस भी कहा जाता है। परंतु वास्तव में स्वतंत्रता तो 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को प्राप्त हो गई। फिर 26 जनवरी को ऐतिहासिक महत्व देने के लिए संविधान निर्माताओं ने 26 जनवरी 1950 को संविधान को लागू करने का फैसला किया, जिस दिन को हम गणतंत्र दिवस के नाम से हर्षोल्लास के साथ मनाते हैं। अब बात करते हैं नेक्स्ट टॉपिक, पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस पर मुख्य अतिथि के तौर पर किसे इन्वाइट किया गया है, तो इसका सही आंसर है फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रॉन को। इमैनुअल मैक्रॉन गणतंत्र दिवस पर आने वाले छठवें फ्रांसीसी नेता हैं। सबसे पहली बार 1976 में फ्रांसीसी प्रधानमंत्री जैक शिराक, 1980 में राष्ट्रपति वैलेरी गिस्कार्ड डी एस्टैंग और उन्नीस सौ अंठानवे में राष्ट्रपति जैक शिराक, जो 1976 में प्रधानमंत्री थे, अब उन्नीस सौ अंठानवे में वो राष्ट्रपति के तौर पर भारत में मुख्य अतिथि के तौर पर आए थे। फिर 2008 में राष्ट्रपति निकोलस सरकोजी और फिर 2016 में राष्ट्रपति फ्रांसवा ओलांदे भारत में मुख्य अतिथि के तौर पर गणतंत्र दिवस पर आए थे। गणतंत्र दिवस के इतिहास में सबसे पहले मुख्य अतिथि के तौर पर इंडोनेशिया के राष्ट्रपति सुकर्णो शामिल हुए थे, जो 26 जनवरी 1950 को भारत का पहला गणतंत्र दिवस था। 1952, 1953, 1966, 2021 एंड 2022 ये ऐसे साल रहे हैं जो भारत की तरफ से गणतंत्र दिवस पर किसी भी राष्ट्राध्यक्ष को आमंत्रित नहीं किया गया। भारत में गणतंत्र दिवस के मौके पर विदेशी नेता को आमंत्रित करने का मुख्य उद्देश्य द्विपक्षीय संबंधों को बेहतर करना और भारतीय संस्कृति की विविधता और समृद्धि को दिखाना है। गणतंत्र दिवस की परेड विश्व स्तर पर अलग महत्व रखता है। प्रथम चार गणतंत्र दिवस की परेड 1950 से उन्नीस सौ चौवन समारोह विभिन्न स्थानों पर जैसे लाल किला, रामलीला मैदान, इरविन स्टेडियम और किंग्सवे मार्ग पर किया गया।
राजपथ पर पहली परेड 1955 में आयोजित की गई थी, जिसमें मुख्य अतिथि के तौर पर पाकिस्तान के गवर्नर जनरल मलिक गुलाम मोहम्मद को बुलाया गया था और यही अंतिम बार था। उसके बाद कभी भी किसी भी पाकिस्तान के राष्ट्राध्यक्ष को इनवाइट नहीं किया गया है। राजपथ को पहले किंग्सवे के नाम से जाना जाता था। अंग्रेजों ने किंग जॉर्ज पंचम के सम्मान में इस जगह का नाम किंग्सवे रखा था। फिर बाद में 1955 में इसका नाम चेंज करके राजपथ कर दिया गया और 2022 में इसका नाम फिर से बदलकर अब कर्तव्य पथ कर दिया गया है। यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका केवल एक बार ही भारत के गणतंत्र दिवस में शामिल हुआ है। साल था 2015 जब यूएस के राष्ट्रपति बराक ओबामा थे। पिछले साल 2023 के चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस पर मिस्र के राष्ट्रपति अब्देल फतेह अल सीसी शामिल हुए थे। 2018 बहुत ही महत्वपूर्ण गणतंत्र दिवस था, जिसमें आसियान देशों के राष्ट्राध्यक्षों को आमंत्रित किया गया था। यह पहली बार था जब एक से अधिक राष्ट्राध्यक्षों को बुलाया गया था। आसियान के बारे में थोड़ी सी जानकारी दे दें। आसियान दक्षिण पूर्वी एशियाई देशों का संगठन है, जिसकी स्थापना 8 अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ को बैंकॉक में हुआ था, जो थाईलैंड की राजधानी है, जिसे बैंकॉक डिक्लेरेशन के नाम से भी जाना जाता है। इस संगठन का मुख्य उद्देश्य आपस में आर्थिक विकास और समृद्धि को बढ़ावा देना और क्षेत्र में शांति और स्थिरता स्थापित करना। आसियान देशों के 10 नागरिकों को पद्म पुरस्कार दिया गया 2018 में। फ्रांस के राष्ट्रपति का आगमन जयपुर एयरपोर्ट पर हुआ, जहां पर भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर और राजस्थान के उप मुख्यमंत्री दिया कुमारी ने स्वागत किया। भारत के प्रधानमंत्री और फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रोन जयपुर के हवा महल, जंतर मंतर और आमेर के किले का भ्रमण किए। भारत के प्रधानमंत्री ने फ्रांस के राष्ट्रपति को राम मंदिर की प्रतिकृति उपहार में दी। फिर फ्रांस के राष्ट्रपति दिल्ली पहुंचकर भारत के 75वें गणतंत्र दिवस में शामिल होंगे। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you, bye bye.